नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका अपने चैनल ultimate knowledge पर। दोस्तों, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि भारत मान्यता और परंपराओं वाला देश है। अपनी आज की इस वीडियो में हम लोग जानेंगे भारत की कुछ ऐसी विचित्र परंपराओं के बारे में जो कि आम इंसान को काफ़ी आश्चर्यचकित कर देती है। तो आइए बिना किसी देरी के शुरू करते हैं आज का अपना वीडियो। नंबर एक, आप सब लोगों ने इस बात को बहुत अच्छे से देखा होगा कि भारत में रहने वाली महिलाएं खास करके हिंदू धर्म से जुड़ी हुई शादी के बाद अपने पैरों में बिछिया पहनती है। इसके पीछे ये मान्यता है कि ऐसा करने से महिलाओं की तंत्रिका पर दबाव पड़ता है, जिसके कारण से महिलाएं अपने जीवन में अपनी प्रजनन शक्ति और अपने स्वास्थ्य में संतुलन बनाए रखती हैं। नंबर दो, आप में से शायद बहुत से लोग इस बात को जानते होंगे कि भारत में एक समय पर देवदासी प्रथा काफ़ी प्रचलन में थी, जहां पर मंदिर के अंदर महिलाओं को और लड़कियों को सरेआम नीलाम कर दिया जाता था या यूं कहें कि उन्हें बेच दिया जाता था। लेकिन उन्नीस सौ बयासी में कर्नाटक सरकार ने इस प्रथा पर पूरी तरह से रोक लगा दी। लेकिन आज भी दक्षिण भारत की कुछ जगहों पर यह प्रथा खुलेआम होती है, जो कि अपने आप में काफ़ी शर्मनाक बात है। नंबर तीन, ये बात अपने आप में काफ़ी रोमांचित करने वाली है कि भारत में आज भी बारिश के लिए जानवरों की शादी कराई जाती है। आपको जानकर के आश्चर्य होगा कि कर्नाटक में बारिश के लिए गधे की शादी कराई जाती है, तो वहीं पर महाराष्ट्र और असम में बारिश के लिए मेढक की शादी कराई जाती है। हालांकि मेढक को वैसे भी बारिश का सूचक माना जाता है और कहा जाता है कि जब भी बारिश आती है तो बारिश से पहले मेढक काफ़ी टरटराने लगते हैं। नंबर चार, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि हिमाचल प्रदेश एक बहुत ही सुंदर जगह है, क्योंकि पहाड़ियों से घिरा ये क्षेत्र अपने आप में किसी भी प्रकार से स्वर्ग से कम नहीं है। हिमाचल का एक गांव है जिसका नाम है मलाण गांव। इस गांव में रहने वाले लोग अपने आप को सिकंदर का वंशज मानते हैं, जिस कारण से यहाँ की लोकल कोर्ट आज भी ग्रीक सिस्टम को फॉलो करती है। क्या आप लोग इस बारे में जानते थे? अपनी राय कमेंट बॉक्स में जरूर बताएं। नंबर पाँच, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि जब भी किसी के परिवार में किसी व्यक्ति की मृत्यु हो जाती है तो वो पूरा परिवार काफ़ी दुखी होता है और शोक में डूब जाता है। लेकिन आप लोगों को जानकर के हैरानी होगी कि भारत में रहने वाले जिप्सी जनजाति के लोग कभी भी अपने परिवार के लोगों की मृत्यु पर ना ही तो कोई अफसोस प्रकट करते हैं और ना ही कोई मातम मनाते हैं। जिप्सी जनजाति में जब भी किसी व्यक्ति का जन्म होता है तो पूरा परिवार शोक में डूब जाता है और जब भी किसी व्यक्ति की मृत्यु होती है तो पूरा परिवार काफ़ी खुशी मनाता है। उनका ऐसा मानना है कि मृत्यु अटल सत्य है और मृत्यु के बाद कोई भी इंसान अपने जीवन से मुक्त हो जाता है। नंबर छह, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि भारत में आज भी कई प्रकार की मान्यताएं काफ़ी प्रचलित है। आज भी भारत के बहुत से गाँवों में बच्चों को मंदिर की छतों से फेंका जाता है। उनका ऐसा मानना है कि ऐसा करने से बच्चा अपने जीवन में हमेशा स्वस्थ रहता है और लंबी उम्र तक जीता है। नंबर सात, आप सब लोग इस बात को बहुत अच्छे से जानते हैं कि भारत में रहने वाले अघोरी साधु अपने आप में काफ़ी विचित्र होते हैं और बहुत से लोग तो अघोरी साधुओं को देख करके डर भी जाते हैं। अघोरी साधु सबके बचे हुए हिस्से को खा जाते हैं।
उनका ऐसा मानना है कि वो हर अशुद्ध और गंदी चीज़ में भी शुद्धता और अच्छाई खोजने की कोशिश करते हैं। दोस्तों, आप लोगों का अघोरी साधु के बारे में क्या सोचना है, अपनी राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं।